नमस्कार मैं आपका Top Reporter में सौगत करता हूँ इस वीडियो में मुझे आप सभी स्टूडेंट के साथ एक scholarship के बारे में कुछ detail शेयर करनी है यह scholarship सभी mandatory student के लिए रहेगी और यहाँ पर क्या detail दी गई है वो मुझे आप सभी के साथ शेयर करनी है सबसे फिले बाद scholarship का नाम सल्लादेवी scholarship है और यहाँ पर eligibility हम देख लेते हैं तो अगर आप 1-year MBS में हो Engineering, Nursing, LLB, Psychology या Mass Communication में हो With 12 में यानि 12 standard में अगर आपका 25% हो तो आप इस scholarship के लिए eligible हो एक और चीज़ यहाँ पर दी गई है कि अगर आप CACS के लिए Apparing कर रहे हो यानि CACS के लिए aim कर रहे हो तो भी आप scholarship के लिए eligible होगे Last eligible criteria यह है कि Family Annual Income 4.5 पर NM से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए यहाँ पर हम देख लेते हैं कि scholarship कितना है तो Science और Engineering के लिए 75,000 का scholarship है 20,000 for Arts, 25,000 for Commerce and CACS 15,000 for Vocational Courses तो यह scholarship काफी अच्छा है दूसरे scholarship के comparison में Deadline 31 March का है यानि आपके पास थोड़ा सही समय है अगर आपको registration करना है तो आपको www.b4s.in slash edge slash sds5 link पर जाके registration कर देना है तो इतना सा detail मुझे आप सभी के साथ share करना था अगर आपके वीडियो पसंद आई हो और आप ऐसे ही वीडियो और देखना चाहते हों तो नीचे जो like का बटन है जो subscribe का बटन है उन्हें दबाना ना भूलिये धन्यवाद